मैं अंशिक शोमेदर्शनी मैं ओडिसा से आई हूँ आज आपके सामने जीवन में सद्गुरु की आविशक्ता के बारे में बोले जा रहे हूँ जैसे हमें कई कलाएं सीखने के लिए सद्गुरु की आविशक्ता होती है हमें सद्गुरु सही मार्ग दिखाते है और उस पे चलना सिखाते हैं इसी जतना भला हमारे लिए चाहते है उतना असंसार में और कोई नहीं चाहता इसलिए तो कबीर जी गाते हैं गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए बली हारी गोलो आपन गोविंद दो बताए कबीरा गोविंद दो बताए एक शिक्षक हमें मारदर्शक बन सकता है पढ़ा सकता है लिखा सकता है लेकिन आत्मा अनुभब नहीं करा सकता लेकिन सद्गुरु हमें आत्मा अनुभब बिना कुछ बोले ही एक सतशिष्य को समझा सकते हैं और एक सतशिष्य उनसे बिना पूछे और सवाल किया है समझ सकता है जिनके जीवन में समझ सद्गुरू नहीं होते उनका जीवन दिशाहीन होता है जैसे तुम तो एक काड़ी में बैठ गए लेकिन तुम्हें पता नहीं कि तुम्हें कहां जाना है तो वो काड़ी तो तुम्हें कहीं बेभी पहुचा देगी चाहे वो गड़ा हो या खाई हो लेकिन जिनके जीवन में समझ सद्गुरू होते हैं उनका जीवन मंगल में और उज्वल होता है उन्हें उनके सद्गुरु सफल होने का मार्क बताते हैं अंतर मुख होकर अनन्त की यात्रा करवाते हैं उत्साह भर देते हैं, विश्वास दिलाते हैं धन्यवाद